दोस्तों नमस्कार, Shivmang Classes में आपका स्वागत है। आज हम आपके लिए फिर से हाजिर हो चुके हैं दोस्तों वही चीज़ UP LEKHPAL के लिए, जो कि ग्राम समाज एवं विकास के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन हम आपके लिए बराबर कंटिन्यू दे रहे हैं दोस्तों। उसी क्रम में हम आगे देखते हैं अपना नेक्स्ट PRACTICE SET। ये नेक्स्ट PRACTICE SET दे रहे हैं हम आपको, तो बिना देरी करे हुए चलो अपने क्वेश्चन की तरफ चलते हैं दोस्तों। अगर क्वेश्चन पहली बार देख रहे हैं हमारे चैनल को तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों। अब चलते हैं आगे। इसमें कि दोस्तों पहला क्वेश्चन हमारा लिखा है आपके सामने, सस्य गहनता कितने प्रतिशत से अधिक होने पर उसे कृषि मतलब गहन कृषि का उपमा दी जाती है? 200 में या 150 या 300 या 250। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। अब चलते हैं दूसरा। दूसरा हम लिखा है दोस्तों, एफसीआई के खाद्यान्नों की आर्थिक लागत निर्गमन मूल्य के बीच अंतर की प्रतिपूर्ति सरकार द्वारा कैसे की जाती है? बताइए दोस्तों, खाद्य ऋण द्वारा या खाद्य अनुदान द्वारा या बजटीय सहायता द्वारा या उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलो दोस्तों अब देखते हैं तीसरा। तीसरा हम लिखा है पर्माकल्चर किसका पर्याय है? तो पारिस्थितिक कृषि का या संचित कृषि या व्यापारिक कृषि या ले कृषि। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option number A. अब चलते हैं चौथा क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा इस प्रकार है। इसमें लिखा है भारत में सामान्यतः खेती की कौन सी पद्धति अपनाई जाती है? विशिष्ट खेती या शुष्क खेती या मिश्रित खेती या रैखिक खेती, है ना दोस्तों, कि रैखिक खेती। इसका चौथा का ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, मिश्रित खेती। तो दोस्तों इसी क्रम में हम आगे बढ़ते हैं। आगे में लिखा है पांचवा क्वेश्चन हमारा दिया आपके सामने। इसमें लिखा है ड्रिप सिंचाई पद्धति का जन्म स्थान कहाँ माना जाता है? इंग्लैंड या इजराइल या जर्मनी या चीन। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, इजराइल। अब चलते हैं दोस्तों छठा क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है भूरी क्रांति संबंधित है। भूरी क्रांति मतलब किससे संबंधित है? बताइए दोस्तों, अगर पता हो आपको, बहुत बार क्वेश्चन ये आ चुका है। पता है दूध से है या मत्स्य से है, उर्वरक से है या फिर अंडे से है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उर्वरक। अब चलते हैं सातवां क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है अमरूद उत्पादन के लिए निम्नलिखित में से कौन सा जोड़ा प्रसिद्ध है? आगरा इलाहाबाद है या इलाहाबाद देहरादून या इलाहाबाद सहारनपुर या आगरा देहरादून। दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा option number A, Agra Allahabad. अब चलते हैं आठवां क्वेश्चन की तरह। इसमें लिखा है भारत में दुग्ध उत्पादक राज्यों में उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है? जो दुग्ध उत्पादन राज्य है वो उत्तर प्रदेश का कौन सा स्थान है दोस्तों? इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? इसका right answer option number A ही हो जाएगा, प्रथम स्थान है।
अब चलते हैं दोस्तों नवा क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है निम्नलिखित जोड़े में से किसमें उत्तर प्रदेश संपूर्ण देश में अग्रणी है? गेहूं जो मूंगफली गन्ना, या जो गन्ना सरसों खेत गेहूं, या चना गेहूं सरसों गन्ना, या चना गेहूं जो गन्ना। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, जौ वो गेहूं मूंगफली गन्ना। अब चलते हैं दसवां क्वेश्चन की तरफ। तो दोस्तों दसवां क्वेश्चन में क्या लिखा है? दसवां क्वेश्चन में लिखा है कि उत्तर प्रदेश की सर्वाधिक महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल बताइए, ज्वार या मक्का या धान या गेहूं। दोस्तों दसवां का कौन सा हो जाएगा? दसवां का गेहूं। अब चलते हैं ग्यारहवां तो क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है उत्तर प्रदेश में सर्वाधिक उत्पादक वाला तिलहन बताइए, सोयाबीन या तिल या मूंगफली या सरसों। तो दोस्तों ग्यारहवां को राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, सरसों। अब चलते हैं बारहवां की तरफ। बारहवां में लिखा है कि उत्तर प्रदेश में प्रमुख रूप से आम की किस किस्म का उत्पादन होता है? दोस्तों दशहरी और चौसा, या दशहरी और नीलम, या फिर अल-, अल्फांसो और नीलम, या चौसा और अल्फांसो। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, दशहरी और चौसा। अब चलते हैं दोस्तों तेरहवां क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा इस प्रकार इसमें लिखा है उत्तर प्रदेश में पर्व पर्वतीय भाग में निम्नलिखित में से किस प्रकार के फलों का उत्पादन होता है? बताइए दोस्तों, उष्ण जलवायु वाले या शीतोष्ण जलवायु वाले या शुष्क जलवायु वाले या समशीतोष्ण जलवायु वाले। तो दोस्तों इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, शीतोष्ण। अब चलते हैं चौदहवां क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है दोस्तों, लिखा उत्तर प्रदेश, उत्तर प्रदेश देश के कुल खाद्यान्न में कितने प्रतिशत योगदान रहता है? तो दोस्तों बताइए योगदान कितना रहता है अपना उत्तर प्रदेश का, चालीस परसेंट या तीस या इक्कीस पॉइंट अड़तीस परसेंट या तीस पॉइंट अड़तीस, है ना दोस्तों। इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अब चलते हैं पंद्रहवां क्वेश्चन की तरह। इसमें लिखा है कि चाय का जन्म स्थान कहाँ है? भारत में, इंग्लैंड में, चीन या अफ्रीका। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी। अब चलते हैं सोलहवां क्वेश्चन की तरफ। सोलहवां क्वेश्चन में लिखा है कि ताजे जल की मछली उत्पादन में भारत का विश्व में कौन सा स्थान है? जो ताजे जल की जल की मछली उत्पादन है वो भारत का कौन सा स्थान है दोस्तों? तो देखते हैं चौथा या दूसरा या छठा या प्रथम। तो दोस्तों सोलहवां का ऑप्शन नंबर हो जाएगा right answer option number B, दूसरा स्थान है। अब बात करते हैं, इसमें लिखा है कि चाय, कॉफ़ी, रबर व तंबाकू के मूल्यों में उतार चढ़ाव को नियंत्रित करने के उद्देश्य से मूल्य स्थिरीकरण कोष की स्थापना का अनुमोदन कब किया गया? 20 फरवरी 2003 को, या 20 फरवरी 2004 को, या 20 फरवरी 2005 को, या 20 फरवरी 2002 को। तो दोस्तों इसमें एक चीज़ तो आपको कंफर्म हो गई, क्योंकि ये फरवरी है, 20 फरवरी ही होगा। तो दोस्तों अब ये देख लेते हैं कि सन कौन सी है दोस्तों। इसका राइट आंसर हो जाएगा option number B A, option number A 20 फरवरी 2003 को। अब चलते हैं अठारहवां क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है सब्जियों की व्यापारिक खेत, खेती को क्या कहते हैं? सब्जियों की जो व्यापारिक खेती होती है उसको क्या कहते हैं? हार्टिकल्चर या ओलरीकल्चर या सबलीकल्चर या वेजिटेबल या फिर वेजिटेबल कल्चर। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बी ओलरीकल्चर। अब चलते हैं उन्नीसवां क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है इंडियन सोसाइटी ऑफ एग्रोनॉमी की स्थापना कब हुई थी? 1908 में या 1948 में या उन्नीस सौ इक्यावन में या फिर उन्नीस सौ अट्ठावन में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी। अब चलते हैं बीसवां क्वेश्चन की तरफ। इसमें लिखा है रैंचिंग पद्धति किस देश में बहुतायत रूप में पाई जाती है? तो ऑस्ट्रेलिया में, या अमेरिका में या फिर ब्रिटेन में या फिर चीन में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए। अब चलते हैं इक्कीसवां की तरफ। इक्कीसवां में लिखा है राष्ट्रीय खरपतवार विज्ञान अनुसंधान केंद्र स्थित है। तो बताइए कहाँ पर स्थित है दोस्तों? इक्कीसवां में क्या लिखा है? ऑप्शन नंबर ए जबलपुर में है दोस्तों। अब चलते हैं बाईसवां की तरफ। बाईसवां में लिखा है निम्नलिखित में से किस स्थान का दशहरी आम विश्व प्रसिद्ध है? जो विश्व प्रसिद्ध दशहरी आम है वो किस स्थान का है? वाराणसी में या प्रतापगढ़ में या देवरिया में या मलिहा मलिहाबाद लखनऊ में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा? Option number D Malihabad Lucknow. अब चलते हैं तेईसवां क्वेश्चन की तरफ। तो तेईसवां क्वेश्चन में दोस्तों क्या लिखा है? तेईसवां में लिखा है international crop research institute for the semi arid tropics कहाँ स्थित है? सीरिया में है या पेरू लिमा में है या इटली रोम में है, भारत देहरादून में है। तो दोस्तों इसका राइट आंसर कौन सा जो ऑप्शन नंबर डी भारत और देहरादून। अब चलते हैं चौबीसवां क्वेश्चन की तरफ, जो कि आज का सेकेंड लास्ट क्वेश्चन है। इसमें लिखा है उत्तर प्रदेश में उत्तरी भाग को किन देशों की सीमाएं स्पर्श करती हैं? तिब्बत चीन की या नेपाल की या फिर नेपाल पाकिस्तान की या तिब्बत पाकिस्तान की। इसका राइट आंसर कौन सा है? और राइट आंसर नेपाल। अब चलते हैं आज का जो कि हमारा लास्ट क्वेश्चन है। इसमें लिखा है नई राष्ट्रीय कृषि नीति में कृषि विभाग लक्ष्य कितने प्रतिशत निर्धारित किया गया है? बताइए दोस्तों, अगर पता हो आपको, अगर नहीं पता तो हम आपको बता देते हैं चार पॉइंट चार परसेंट दोस्तों, है ना दोस्तों। अगर दोस्तों हमारी वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने चैनल को, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें दोस्तों, और वीडियो अच्छी देखने, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।